मैं भारत का रेलबे स्टेशन गरीब मिदल क्रास साधारां लोग मेरे महमान होते हैं मैं सब के लिए सोचता हूँ लेकिन अंग्रेजों के जमाने से मेरे लिए सोच गरीब ही होती थी अब गरीब लोग ठटके नहीं खाएंगे तो और कौन खाएगा गरीब थोड़ी एसी की हवा काएगा वो तो लगवी सीखियां चाड़ेगा अपने बुजर्ग माबा पूरी गश्ट से चढ़ाएगा साधारां आदमी कहां है पूर से सुविथा पाएगा बहेंगर देश की अर्थ विवस्था का बहुत बड़ा इंजन लेकिन मॉड़न बड़ा इंफ्रस्ट्रक्चर तो बढ़े लोगों के लिए बनेगा देश का साधारन आदमी तो स्टेशनों पर पार्किंग से लेकर हर चीज के लिए धक्के ही खाएगा चलो अनलोगों रियुमेस स्टेशनों का उत्थान भर्यूपनि भिल्य होगा तगर बंबनि दिल्ली yn में, कहां चोते शहरों के स्टेशनों का नमबर लगेगा भारत के रियुमेस स्टेशनों की ये कड़वी हपिकत होती देश पर इस स्थती को बदलने का पीड़ा उठाया हमारे प्रधान मंतरी नरेंडर मोगी जी ने स्वाएं बच्पन में रेलवे स्टेशन पर चाय बेच कर पिता का हाथ बटाने वालत ने देश के हर आम नागरिक के लिए एक बड़ा सपना देखा भारत के रेलवे स्टेशनों की काया पर रखता देश के तीन डेलवे स्टेशनों को बदल कर ये यात्रियों के सामने नए भारत की संकल्प शक्ति दिखा चुके हैं गांधी नगर का कैपिटल स्टेशन, गोपाल का रानी कमलापती स्टेशन और बैन्यूरू का सरहें विश्विश्वर रईया स्टेशन इसी राह पर पूरे देश के 508 रिवे स्टेशनों का पुनर विकास होने जा रहा है देखिए इस नक्षे को देश भर में आकांग शाओं तक पहुँचेगी ये क्रामती जो की प्रेवना होगी अमरित काल में थरक्षेत्र के बाती स्टेशनों के लिए झाल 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 प्रभान मंतरी जी ने अमरित काल में नए भारत के सपने को नाम दिया है अमरित भारत स्टेशन भारत की महानता समानता और आधनिकता का प्रती सपना बड़ा तो फंड नी बड़ा जो डेलवे बजट 2014 में 65,000 करोड का हुआ करता था वो आज है 240,000 करोड था जिस में से 508 स्टेशनों के उनर विकास के लिए दिये जा रहे हैं लगभग 25,000 करोड लक्स यही है कि सामान्य यात्रियों को बैतर खुविदा मिने काम के लिए आना जाना असान हो पता है अन्देशों की तरह हमारे देश के रेली सेशन के विल रेली सेशन नहीं होते यहां इमोशन भी है यादे भी चिठोलिया भी और राहत भी संस्टुतिक आदान पदान के केंटर भी होते हैं हमारे स्टेशन इतनी महान संस्टुती एवं वास्तु कला को अब पतरशत करेंगे हमारे नए अम्रत खेले स्टेशन ताकि यहां खीजे जाने वाली हर सेर्थी के साथ भारत और जोए और जीए और खेले एसे संदार प्लेजर पहले लोग विदेशों में ही देखने थे अब भारत में भी ऐसे स्टेशन बन रहे हैं तो अब हमारे स्टेशन होंगे जांदार भी और शांदार भी यहां एरपोर्ट्स की तरह मल्टी लेवल पार्किंग होगी प्रवेश में गास के अलग-अलग द्वार होंगे यहां सुन्दर एग्जेक्यूटिव लाउंज यात्री प्रतिक्षाले होंगे यहां सीसी टीवी से निगरानी होगी फ्री वाइफाई होगा और सोचिये लिफ्ट और एसकेलेटर से कितने भुजर्गों दिव्यांगों की यात्रा सुख़द होगी अब दिव्यांगों की सुविधा के लिए हमारे स्टेशनों पर रेलीपी वाले साइनेज भी होंगे पर यावरन को भी पीछे नहीं छोड़ेंगे हमारे अमरेट स्टेशन्स यह सभी लिमारत में बनेंगी ग्रीन बिल्लिंग माप दंड़ों के अनुसार और समुचित प्रताश व्यवस्था से लिप्त होंगे स्टेशन्स और सभी स्टेशनों में दूनों ओर सुनिष्टिक की जाएगी कनेक्टिविटी यह नए विक्सेट स्टेशन सिर्फ स्टेशनों कोई नहीं पूरी शहर को मॉजट इंफ्रस्ट्रक्टिर देंगे एक समान साइनिज लगाए जाएंगे अमलिट स्टेशन आइकोनिक स्ट्रक्टर के साथ सिरी सेंटर भी बनेंगे यहां होंगे भप्य रूथ प्लाजा शौपिंग कॉम्लेक्सिस्ट बच्चों के गेमिंग जोन, फूट कोर्ज अमरिट स्टेशन के जरिये ये सारे खुश्याएं और सविधाई शोटे शेहरों के योगों का भी अधिकार होंगी प्रधार मंट्री जी के परिश्ण पर देश की विश्पास का प्रतीख अमरिट भारत स्टेशन आज का भारत जो ठांता है वो पर दिखाता है उस आध्मविश्पास का प्रतीख अमरिट भारत स्टेशन भारत की महांता, समांता और आधमिक्ता का प्रतीख अमरिट भारत स्टेशन, जय हिंद